नमस्कार स्पेशनल रिपोर्ट मां आपनू स्वागत छे हूँचो आपनी साथ हे जहरणा उत्राखण मां साथ फेबरुआरी ना रोज ग्लेश्यर फाटवानी घटना नो खौफ हज्यू सुधी छे तपोवन मां तबाही पची हज्यू सुधी सौथी वदू जिन्गीनी को 37 लोकों जे सुरंग मां दबाया चे तिमना सुधी पहुंचवाना पड़कार वच्चे काटमार नो डूंगर बनी गयो छे पर त्याने लई राहत नो श्वास लई शकाए के सेना आईटी बीप औने एंडी अरेप सहीत बधी जरेस्क्यों टीमोए लोकों ना जीव लोकों माते देवदूत बनी ने आवया त्यारे आज मुद्धे जोई है स्पेशल रिपोर्ट देवदूत कि यहां से जा रहा हूं कि लोगों को यह दिखाना जरूरी है कि यहां से जो दूरी तक आप देख रहे हैं दूसी तरब 100 मिट्र की दूरी है और इस 100 मिट्र की दूरी को किस तरब से पार कर सकते हैं बिना डरे न्यूजेट इंडिया पर लगातार हम आपको एक्स्क्लूजिव तस्वीरे दिखा रहें कि आखिर तरास्दी के बाद इस पूरे इलाके का इस इलाके की हालत क्या होई है काटमाल वच्चे जिन्दगीनी शोद जमीन थी आकाश सुधी रेस्क्यू बंध सुरंगमा श्वासनी आशा नदी पर दोरडाना सहारे जिन्दगी तपवनमा आवेलू तबाहीनु पूर गमे तेकलू शक्ती शाली कैम न होई तेही मालाई जिवाई राधाओ सामे घूटनी ये पड़ी गयू छे न जिन्दगी ये हारबानी न रेस्क्यू आपरेशन मा दिवसरात एक करी रहेला जवानोए सुरंग्ति लई बर्बाद थे गयला पुलनी पेले पारना गामु मा दरेक जिन्दगी ने आशा छे के बधूज सामान्य थवाज़े रहू छे उत्तरा खंडना चमोली मा कुदरतना कहरबाद जिन्दगी रोकाई न थी पन दो रडाना सहारे चाली रही छे हमें आविस्तार मा चालता रैस्क्यू आपरेशन नो भाग बन्या सेनाय बनाविला सीपवे पर दो रडानी मदद थी सामे छेड़े गया बिजी तरफ एक गाम मा रो प ट्रॉली बनावी राहत सामगरी पहुँचाडवामा आवी रही छे साथे जित्यां दो रुडानी मदद थी पहुँची शकाय तैमन न थी त्यां हेलिकॉप्टरनी मदद थी खावा पीवानी वस्तुओ अने दवाओ पहुँचाडवामा आवी रही छे तपवन पावर प्रोजेक्ट वाली टनल मा रैस्क्यू अपरेशन चाली रहू छे जे हिठल सित्तेर मीटर सुधी काट माल साफ करी नागफामा आवे छे बिजी तरफ रहनी गामे एक क्रुत्रिम तड़ाव बन्यू हवाना समाचार मलया छे जेने लईने निश्णान तोनी टीम मोकलवामा आवी छे तपवन मा आवेली तबाही नी केटली ये तस्वीरोत में जोई हशे पण आजे अमे तमने जिंदगीनों ते हाईवे बतावी शूं जेमा आप पूर्ने मात आपवानी शक्ती छे तबाही बाद रेस्क्यू आपरेशन युद्धना धोरने चाली रहूं छे सेरा, ITBP अने NDRF ना जवानों देव दूत बनीने आवे आचे आ आर्मी नो बनावेलों जिप वे छे इटले दोरडानों ये वो पुल जैने नदीनी उपर अवर्जवर माते उपयोग करवा माँ आवे छे पाण आ दोरडाना सहारे स्तानिक लोकों जिव जो खम्मानाखी सफर करता डरी रहा हता पन सेनाना जवानों ये आ लोकों नो डर दूर करयो तपोन के एंटीपीसी प्लान्ट में जब सहराब आया था तो उसके बाद यहाँ पर का जो में जूला पुल था वो पूरी तरह से दराशाई हो गया था जिसके बाद सेना ने नया पुल जिसे जिप लाइन का कहा जाता उसे तयार किया है ताकि उसके जरिये लोगों को यहाँ से दूसरी तरफ गाओं की तरफ पहुचाए जा सकता और गाओं के लोगों को इधर की तरफ आ जाए सेना नदी पर आँ जिप ले तयार करें चे अहीं पुल तूट्याबाद सेना दोरडानों आ पुल तयार करें दितो हमारा समवाद दाता जिप ले थी आँ पार थी पेले पार गया अने पच्छी पाच हाफा रहा दूसी दरफ सौ मिटर की दूरी है और इस सौ मिटर की दूरी को किस तरह से पार कर सकते हैं बिना डरे नूज 18 इंडिया से हम सिर्फ एक लोगों को संदेश देना चाता है कि गाओं के लोग जो डर रहे थे कि इस तरफ नहीं जाना है और इस खास तरह से इसके जरिये क्योंकि तौली सा अमोवन लोग जाते हैं और इसके जरिये हम यहां पर यह दिखा रहे हैं कि डर के आगे जीत है क्योंकि जब हम जा सकते हैं तो गाओं के लोगों का एक दूसरे गाओं के बीच में संपर्प सादने का जो यह रास्ता है जिसे कहा जाता है उसके जरिये हम भी यहां पर आये हैं और देखें यह इतनी हाइट है यहां पर लगबक 50-60 मिटर जो हाइट है उस हाइट में हम हवावे हैं और यह रिस्क लेकर हम इसलिए कर रहे हैं को कि हमें भी इताय गया था कि काफी रिस्क है लेकिन लोग जो लोग डरे नहीं और इस डर के आगे जीत है और इसी तरह से लोगों को एक दूसरे के आसपास या गाउं में इसी तरह से रोज मर्रा आना पड़ेगा अमारा समवाद दाता गया पची स्तानिक लोगों ने पढ़ हिम्मत आवी पची तेओ पन जिफवे ना सहारे सामे छेड़े गया आज एक हप्ता लगवगो गया तो आने जाने के कोई ब्यवस्ता नहीं थी तो कल आदा दिन से ही मानावाद सेनन बहुत अच्छी ब्यवस्ता की है ज्यारे नदीनी उपर थी जवानू होई त्यारे आ सफर सरल नथी होती पड़ द्रड मनोबल होई तो हिमालाए पड़ नड़तो न थी आप बै तस्वीरों बतावी रही छे के तबाही बाद जिंदगी के विरिते पाटा पर आवी रही छे पहली तस्वीर मां जोई शकाय छे के सेनाना जवानों ए बनाविला पुल थी लोको पोता ना गामों सुदी पहुँचि रहा छे विजी तस्वीर मां सेनाना जवानों खावा पिवानी वस्तुओं अने दवाओं जिप लाइन थी पहुचाडी रहा छे अगाम ने जोड़तो पुल पन पूर्मा तबाह थे गयो अहीं PWD नी टी में ट्रॉली बनावी छे आएवी ट्रॉली छे जमाबैसी एक व्यक्ती नदी पार करी रहो छे तपोवन में 7 फर्वरी को आये सहलाब के बाद भंग्यूल गाउं को जोडने वाला एक बड़ा पुल धराशाही हो गया जिसके बाद अब रेस्क्यो ऑपरेशन जहाँ जारी है वही दूसरी तरफ इस गाउं का संपर्क दूसरे गाउं और मार्केट से पूरी तरह से कट चुका है जिसके बाद हेलिकॉप्टर के जिरिये लगातार राशन वहाँ पर बाटा जा रहा था अब PWD की तरफ से एक असाई पुल जो ट्रॉली पुल है उसका निर्मान यहाँ पर क्या जा रहा है ये देख सकते हैं एक ट्रॉली यहाँ पर बनाई गई है और पिसले चार दिन से ये पुल का निर्मान क्या जा रहा है प्रॉली सित्तेर किलो वजन उठावी शके छे जिपवे थी लोकोनी अवर जवर प्रॉली थी मानस अने सामान नी हेर फेर प्रॉली चारे बाजु कवर होई छे महिलाओं अने बालको माटे सुरक्षित दोरडाना सहारे जिंदिगी पच्छी जोई ये सुरंग मा जिंदिगी नी शोधना मिशन पर अमारी टीम एंटी पीसी पावर प्लांट नी सुरंग मा चाली रहला ओपरेशन जिंदिगी नी माहिती लेवा पहुंचे 2.5 किलो मिटर लांबी आ सुरंग मा मुख्य दर्वा जे 100 मिटर नो काट माल साफ करवा मा वी चुक्योचे इस वक्त टैनल के अंदर हम है और टैनल में अब स्टाजर्टी ये है कि जो प्लानिंग कही गई है जैसे 10 मिटर, 20 मिटर, 30 मिटर ऐसे अंदर को नवाई की गई है और मेजरमेंट किया गया है ताकि जो रन डिती के तहट जो काम किया जाएगा वो प्लानिंग ये रहेगी कि यहां पर जो मलवा निकाला जा रहा है अब इसके अंदर डंपर भीजा गया है और डंपर अंदर जाता है और उसमें जो क्रेन है वो यहां पर उसमें मशीनरी के जरिये जो है मलवा डारा जाता है हवे टनल नी अंदर नो नजारो जूओ के वी रिते मशीनों थी काटमाल दूर करवा मां अभी रहो छे हवे सुरंग नी अंदर ट्रक जैशके तेवी व्यवस्ता थाई गई छे जनकारणे काटमालने बहार काढवाना काम मां जड़ पावी सुरंग मां ओपरेशन जिंदगी टनल मां थी 100 मेटर सुधी काटमाल काढ़यो 165 मेटर सुधी ड्रोन केमेरा थी नजार सुरंग मां बहार थी ड्रिलिंग नू काम पूरू जासुधी काटमाल साफ करियो छे त्यानू अंतर लखवा मां वियो छे अब हम लोग काफी प्रोग्र्स कर रहे हैं और कल से चेंद मांटेड मसीन भी लगा दिया हैं और अब प्रोग्र्स काफी बढ़े गई हैं सुरंग मां रैस्क्यू वच्चे एवा समाचार आवया के रूशी गंगा नदी तरफ आववा जवाना रस्ता ओपर नी बाजू एक कृत्रीम सरोवर बनियो छे केंद्रीय जड आयोगे एक तस्वीर बहार पाड़ी दावो कर्यों छे के परवतों नी वच्चे एक सरोवर बनियो छे जनी तपास माटे राज्य सरकारे एक टीम ने मोकली छे तपवन मां दरेक पसार थती पल एक संघर्ष छे सुरंग मां लोकोने बचाववानों जंग चालू छे तो फूर बाद चमोली मां संपर्क विहोना थई गयेला गामों खावा पीवानों सामान औने दवायों पहुचाडवानों पण पड़कार छे अपड़कारोंनों सामनों करी आपणा जवानों राहत अनि बचाव कार्यमा जोड़ाया छे तबाहीनों भोग बनेला लोको माटे देव दूत बनीने आव्या छे हवे तमने रेस्क्यो ओपरेशन पर गर्व थाई तेवी तस्वीरों नों ग्राउंड रिपोर्ट बताविये जे पर्वती रस्ताव पर पक पाड़ा थोड़ू अंतर काफू पर मुश्केल छे द्या आईटी बीपी औने सेना ना जवानों खभा पर राश्चन औने दवाव लईने दूर पर्वतों पर पहुंटी रहा छे पूर मात्र पूल ताणिने लएगा हो छे पड़ जिन्दगीन और जुस्तों अड़ी खंब छे अजय आए इस वक्त हम लाता गाउं में पहुंच गए हैं सौ परिवारों का गाउं है और उपर और नीचे दो तर दोनों तरफ यह गाउं जो है बसा हुआ है और यह गाउं है जो की इस लाके का बड़ा गाउं कहा जाता हूँ इस पूरे इलाके से केनेक्टिबिटी पू सामाना को मिल रहा है इस काफी है फिला तो है दो चार दिन के लिए पमीन एकर बरास्ता बने साथ फेबरुआरी ना रोज आवेली तबाहिये तप वननी तस्वीर बदली ना की छे तबाही मौत अने आंसूओ वच्चे अमें तमने बताविये छिये के अहीं अचानक आवेली आफत वच्चे जिंदगी केवी रिते आगलवधी नहीं छे प्रेस्क्यो टीमों हेलिकॉप्टर थी ते गामों मा राहत सामगरी पहुंचाडवा मा जोत्राई छे जनों संपर्क मुख्य रस्ताओ अने पूलों थी तूटी गयो छे ते उपरांत आईटी वीपिनी किटलिक टीमों पगेती चाली ने जो राशन अने दबाओ लोकों सुधी पहुंचाडवानों काम करी रही छे उपर से आपको वो पूरी वैली दिखाने की कोशिश करते हैं कि आखिर किस तरीके से ये तवाई का मंजर जो है उन लोग उने देखा और किस तरीके से इस पूरे इलाके में जोशी मट इलाके में तवाई हुई है अपने कैमरे पर से वीपिन पुजारी से कहूँगा कि देखिए ये तमाम वो इलाके हैं जो की जोशी मट और तपवण में आते हैं नीचे आपको टनल का वो एरिया दिख रहा है जहां पर लगातार रेस्क्यू का काम चल रहा है आप देखिए नीचे तस्विरें ये टनल इस तरीके से गाउं गाउं तक पहुचा ही जाती है तो यहां से अब उन गाउं की तरफ चलेंगे उन पडिवार वालों के पास चलेंगे जो की पूरी तरह से इस वक्त डिस्कनेट हो चुका है क्यों ब्रिज तूट चुका है ते जानी ने तमने नवाई लाक्षे के मात रहे गामना लोकों ने पहुंचाड़ी रही छे अमारी टीम पर आईटी बीपी ना आपड़ का रूप सफर मां साथे रही है जब रेस्क्यू करना हमने समान जनता तक पहुंचाड़ा है यह पहला मोटीव है तो रासतों की अम फिकर नहीं करते हैं क्योंकि है यह कामी है तो इसलिए हमारे को चाहे पत्थर गिरे चाहे कुछ़ भी हो जहां तक अमने समान पहुंचाड़ा है अपने लास्ट पॉंट पत्थर कम जाएंगे बड़ी बड़े पत्थर है यह गिरने का डर वी बना रहता है इनगे तो गिरने का डर तो बना रहता है पर तब हमारे को तो अपना जो टास्क है उसको कंप्लीट करना आई टीबी नी टीम एक लाइन बनावी गामना रस्ते पहुंची रही छे, सौथे मुश्केली मां ते लोको छे जे पीमार छे, जो के वहिवटी तंत्र तरफ दी रेस्कू टीमों साथे मेडिकल टीमों पान, मुकलवामा आवी रही छे. अब कहां से हैं? आई बसा हुआ है, और यही गाउं है, जो कि इस इलाके का बड़ा गाउं कहा जाता हूँ, इस पूरे इलाके से केनेक्टिविटी पूरी तरह से खत्म हो चुकी है. यह वज़े हैं कि लगातार हेलिकॉप्टर की मदद से राहत, सामागरी, मेडिकल एड इन गाउं तक पहु याव्या छे, 166 जिटला लोगोरी शोग को चालू छे. परी जरबू, निवस एटीन गुजराथी.